Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, आप सभी को पता है कि प्रकृति ने हमें ऐसी जीवनदायिनी औषधियाँ प्रदान की हैं जिनका प्रयोग हम बहुत सारी बीमारियों को ठीक करने में करते हैं। कुछ औषधियों को तो हम खाते हैं, कुछ को पीते हैं, कुछ को लगाते हैं, कुछ को बांधते हैं, कुछ को सूंघते हैं, कुछ को जलाते हैं। तो दोस्तों, आइए ऐसे ही मैं एक चमत्कारी औषधि आपके लिए लेकर आ गया हूँ। आप इससे चिर परिचित होंगे और आपको बताना चाहेंगे कि इसके औषधीय उपयोग क्या हैं। दोस्तों, आज के समय में जैसे जैसे समय बढ़ता जा रहा है, नई पीढ़ी आती जा रही है, वह इन आयुर्वेदिक औषधियों को भूलती जा रही है, जबकि इसमें छिपा हुआ है जो है रहस्यमयी गुण। ये औषधियाँ हमारे पूर्वज, हमारे बाप दादा, हमारी माताएं बहनें इसका प्रयोग करती थी और आज भी करती हैं। दोस्तों, इसका नाम है लोबान। आपको मालूम होगा, नई पीढ़ी तो सुनी नहीं, सुनी भी नहीं होगी कि ये क्या चीज़ होती है। दोस्तों, ये जो है ये एक पेड़ से प्राप्त की जाती है, एक गोंद की तरह होती है लोबान, और इसके बहुत सारे औषधीय गुण हैं। तो अगर आप इसके गुणों को जानना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो आइए दोस्तों, हम बताते हैं कि ये लोबान जो आपको दिख रहा है ये किस पेड़ से प्राप्त होता है, कैसे प्राप्त होता है और इसके क्या फ़ायदे हैं। दोस्तों, लोबान को अंग्रेजी में गम बेंजोइन के नाम से भी जाना जाता है और हमारे देसी भाषा में लोबान कहा जाता है। भारतीय घरों में पूजा और हवन के कार्यों में लोबान का उपयोग बड़े पैमाने पर किया जाता है। अधिकतर लोग लोबान का उपयोग केवल धुएं के लिए करते हैं। लोबान में antiseptic, anti inflammatory, anti depressant, analgesic, astringent, expectorant, stimulant गुण होते हैं। इसके अलावा स्वास्थ्य संबंधी समस्या के उपचार में लोबान का उपयोग औषधीय के रूप में किया जाता है। आयुर्वेद में लोबान को अच्छा औषधीय माना गया है। इसके फायदे के बारे में बात करें तो यह उल्टी रोकने में, पेट दर्द को कम करने में, गठिया में, दिमाग शांत करने में इत्यादि में जो है ये फ़ायदेमंद है। तो आइए दोस्तों, हम आपको बताते हैं कि लोबान के क्या फ़ायदे हैं। सबसे पहले तो आप जान लीजिए, एंटी डिप्रेशन में फ़ायदेमंद लोबान। कुछ लोगों के अनुसार एंटी डिप्रेशन होने पर लोबान की सुगंध लेने से फ़ायदा मिलता है। अगर आपको डिप्रेशन है, अवसाद है, तो लोबान की सुगंध लेना चाहिए। इसका सुगंध मानसिक थकान और डिप्रेशन के लक्षण को रोकने में सहायता करता है, इसलिए लोबान के सुगंध को लेना चाहिए। दिमाग शांत करता है लोबान। लोबान में कई तरह के औषधीय गुण का समावेश होता है जो दिमाग को शांत करने में मदद करता है। इसलिए अगर आपको तनाव या मस्तिष्क में अशांति का अनुभव हो रहा है तो लोबान की सुगंध जरूर लें ताकि दिमाग शांत हो।
कफ को बाहर निकालने में फ़ायदेमंद है लोबान। अक्सर कफ को निकालने के लिए लोबान तेल का उपयोग किया जाता है। लोबान में ऐसे गुण मौजूद हैं जो कफ को पतला करने में मदद करता है और कफ को बाहर भी निकाल देता है। इसके साथ ही दोस्तों, कैंसर को रोकने में फ़ायदेमंद है लोबान। कैंसर एक खतरनाक बीमारी है जिसका उपचार तुरंत ना किया गया तो मनुष्य की जान भी जा सकती है। इसलिए कैंसर के शुरुआती लक्षण नजर आने पर उपचार शुरू कर देना चाहिए। घरेलू उपचार में लोबान कैंसर को रोकने में मदद करता है। आपको बता दें कि लोबान में कैंसर विरोधी गुण होते हैं जो कैंसर को बढ़ने नहीं देता, इसके अलावा लक्षण को कम करता है। सेक्सुअल स्टेमिना बढ़ाने में फ़ायदेमंद। बहुत से लोग अपनी सेक्सुअल स्टेमिना बढ़ाने के लिए परेशान रहते हैं और अनेक तरह के घरेलू उपचार की तलाश करते रहते हैं, किंतु कोई खास परिणाम निकल नहीं पाता। पुरुषों में वीर्य को बढ़ाने और सेक्सुअल स्टेमिना बढ़ाने में लोबान बहुत उपयोगी है। दूध के साथ लोबान के चूर्ण, सुंठी, सेमल, निर्यास, अस्थि श्रृंखला और अकरकरा मिलाकर सेवन करें। यह आपकी कमजोरी को दूर कर सेक्सुअल स्टेमिना को बढ़ाता है। साथ ही दोस्तों, खांसी का उपचार करने में लोबान बहुत ही फायदेमंद है। आपको किसी भी तरह की खांसी हो, चाहे दमा, पुरानी खांसी, टीबी या सामान्य जुकाम इत्यादि, सभी को ठीक करने में लोबान फायदेमंद होता है। इन रोगियों को लोबान के धुएं की सुगंध लेनी चाहिए, इससे आपको बहुत फायदा मिलता है और खांसी में आराम मिल जाता है। क्वेश्चन ये आता है दोस्तों कि लोबान का उपयोग कैसे करें। लोबान का पेड़ लंबा या मध्य आकार का होता है। इसके फूल सफ़ेद या हल्का लाल बैंगनी रंग का होता है। इसके पेड़ के छालों से दूध निकलता है, उसे लोबान कहते हैं। लोबान का पेड़ यूरोप, दक्षिण अफ्रीका और मलेशिया में अधिक पाया जाता है। आपको बता दें कि लोबान का उपयोग में लाने के लिए कुछ और चीज़ों को मिलाया जाता है। लोबान का उपयोग औषधि के लिए किया जाता है, जैसे त्वचा रोग की समस्या ठीक करने के लिए लोबान का उपयोग किया जाता है। उल्टी को रोकने के लिए लोबान को जलाकर धुएँ से पानी उबालकर पीने से उल्टी रुक जाती है। लोबान के तेल का उपयोग थकावट के लक्षण को कम करते हैं और आराम पहुंचाते हैं। इसके अलावा कफ को बाहर निकालने के लिए लोबान का उपयोग किया जाता है, क्योंकि लोबान में ऐसे जो है गुण छिपे हैं जो कफ को पतला कर देता है। और दोस्तों, और भी मैं आपको बताना चाहूँगा कि लोबान के और क्या-क्या फ़ायदे हैं। दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे कि लोबान जो है वो दिल के लिए भी फ़ायदेमंद है। लेबोरेटरी में की गई रिसर्च के अनुसार लोबान का तेल दिल को सुरक्षा प्रदान करता है। इसे ब्लड लिपिड को कम करने, प्लाक को घटाने और एंटी इन्फ्लामेटरी और एंटीऑक्सीडेंट के रूप में कार्य करता है। यह दिल की बीमारियों के खतरे को घटाने में मदद कर सकता है। हालांकि अभी इस दिशा में और भी रिसर्च की ज़रूरत है। लीवर के लिए भी फ़ायदेमंद है। लोबान में हृदय के लिए एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं जो लीवर को भी स्वस्थ रख सकते हैं। तो दोस्तों, इस तरह से जो है लोबान का जो उपयोग है आप कर सकते हैं, बहुत ही आसानी से बाज़ार में जो है यह प्राप्त किया जा सकता है। और अगर कहीं पर रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट में परेशानी है, कई बार रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट के किसी हिस्से में जैसे श्वास नली, फेफड़े इत्यादि में सूजन आने की वजह से सांस लेने की प्रक्रिया में बाधा पड़ जाती है, जिसके कारण खांसी की समस्या, सांस फूलना या सीने में दर्द की दिक्कत हो सकती है। रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट से जुड़ी इन सभी समस्याओं में लोबान का तेल काफ़ी प्रभावशाली होता है। त्वचा के कटाव या घाव का उपचार भी कर सकते हैं। अगर आपकी त्वचा में कोई कट लग गया है जिससे खून निकलना बंद नहीं हो रहा है, या फिर किसी घाव की वजह से सूजन आ रही है, या फिर कीटाणुओं की वजह से उसमें इन्फेक्शन पनपने का डर है, तो इसमें लोबान का तेल इस्तेमाल किया जा सकता है। इसका इस्तेमाल अन्य जड़ी बूटियों को साथ मिलाकर भी किया जा सकता है, जिसे कंपाउंड बेंजाइन टिंचर कहते हैं, क्योंकि इसमें मौजूद एंटीसेप्टिक, एंटी डिप्रेसेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण घाव की सूजन, ब्लीडिंग और इन्फेक्शन को रोकने में जो है और त्वचा को सुरक्षा प्रदान करते हैं। गठिया में राहत दिलाता है दोस्तों लोबान। जब आपके जोड़ों में यूरिक एसिड की मात्रा ज़्यादा मात्रा क्रिस्टल के रूप में जम जम जाती है तो उस स्थिति को गठिया रोग कहते हैं। इसकी वजह से जोड़ों में दर्द या संचालन में कमी आदि की समस्या होती है। इस समस्या में आपको कभी-कभी जोड़ों में गंभीर दर्द का दौरा पड़ता है, जिससे एक्यूट अटैक कहा जाता है। इस समस्या में एंटी इन्फ्लेमेटरी दवाएं कार्य करती हैं और दर्द और सूजन को कम करती हैं। इसी वजह से आप इस समस्या में लोबान का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि इसमें भी एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो आपके दर्द को कम करने में मदद कर सकते हैं। छाती व पेट के जलन से दिलाए राहत। आपके पेट में एक एसिड होता है जो कि खाना पचाने में मदद करता है दोस्तों, लेकिन जब यह एसिड किसी कारणवश आपके फूड पाइप में ऊपर की तरफ आने लगता है तो इसे एसिड रिफ्लक्स की समस्या कहते हैं। इसकी वजह से छाती व पेट में जलन की दिक्कत हो सकती है, लेकिन लोबान के एसेंशियल ऑयल का प्रयोग करने से इस समस्या में राहत मिल सकती है, क्योंकि इसमें मौजूद कूलिंग और डाइजेस्टिव गुण एसिड रिफ्लक्स को कम करके पेट को आराम पहुंचाते हैं। इसके साथ ही दोस्तों और भी जान लीजिए कि लोबान जो है वो मसूड़ों की सूजन, त्वचा को स्वस्थ बनाने के लिए, स्किन अल्सर, पेशाब संबंधित बीमारी, अवसाद को दूर करने के लिए, पेट दर्द की समस्या, उल्टी रोकने में, अस्थमा के रोग आदि में भी जो है इसका उपचार किया जाता है, इसका जो है प्रयोग किया जा सकता है। तो दोस्तों लोबान लेने की सही खुराक क्या है समझिए। दवा या औषधि के रूप में लोबान की खुराक हर व्यक्ति के लिए अलग-अलग हो सकती है। आपके लिए उचित मात्रा आपके लिंग, उम्र, स्वास्थ्य और अन्य कारणों पर निर्भर करती है। इसलिए अपने लिए लोबान के इस्तेमाल की उचित खुराक जानने के लिए किसी डॉक्टर या हर्बलिस्ट से संपर्क करें। वह आपके स्वास्थ्य और मेडिकल हिस्ट्री का अध्ययन करके आपको सही जानकारी देगा। ध्यान रखें कि किसी भी चीज़ का अत्यधिक मात्रा में सेवन या इस्तेमाल करने पर गंभीर परिणामों का जो है सामना करना पड़ सकता है।
तो दोस्तों, अब आप समझ गए होंगे कि लोहबान हमारे लिए कितना फ़ायदेमंद है। इसके साथ ही दोस्तों एक चीज़ और आप जान लीजिए कि लोहबान के कुछ जो है दैवीय गुण भी हैं। इसका जो है धूप जलाने से घर में जो आपकी बुरी शक्तियां हैं और जो निगेटिव ऊर्जा है वह समाप्त हो जाती है और आपके घर में जो है पॉजिटिव ऊर्जा का संचार होता है, जिससे परिवार स्वस्थ रहता है और आपके सभी बिगड़े हुए काम बनने प्रारंभ हो जाते हैं। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि मेरा यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, इतनी ही आपसे आग्रह है। तो मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही अच्छी अच्छी जानकारियाँ लेकर। तब तक के लिए नमस्कार।